दायनिक जीवन में रसायन, Chemistry Every Day in Life, एक ऐसा चैप्टर जो हमारे और आपके दायनिक जीवन में काफी इंपोर्टेंट रोल अधा करता है, जैसे आप सभी अस्टुडेंट जब 11th क्लास में सम बेसिक कॉंसेप्ट आप केमेस्ट्री रसायन विग्यान के मुल अधरना पड़े थे, तो वहाँ Importance of Chemistry बताया गया था, कि Importance of Chemistry के अंत्रगत में आप Agriculture के शितर में इस Chemistry के कमपाउंड का Fertilizers के रूप में यूज़ करते हैं, आप अगर बहुत अच्छा अंसवागरी उपजा लेते हैं, तो उसके भंडारान के लिए Preservatives के रूप में बहुत सारे chemical के ही उसका भंडारान अच्छी तरह से हो पाता है, आपको अपना अच्छा घर बनाना है, तो Marbles, Pallaster of Paris, या Gypsum, ये सब का इस्तमाल करते हैं, आपको युद्ध करना है, वार फेयर समागरी के रूप में, आपको Dynamite, RDX, TNT का इस्तमाल करना है, तो वो भी Chemistry कहीं कमपाउंड है, यहाँ तक की Computer World में ही, Mobile के दुनिया में, चिप्स जो बोला जाता है, चिप्स वो Silicon का बना होता है, उसके बाद, जो मतलब, अगर हम बात करें, आपके Transportation का या आपके साधन का, तो वहाँ भी आप इसका Use Fuels के रूप में, यानि Hydro Carbons के रूप में, पेट्रोल डिजल जो है, Hydro Carbons है, वहाँ भी देख सकते हैं, अब हम बात करते हैं, आपके स्वास्त का, Medicine के शिद्र में, आप जो भी Tablet, Capsule, Syrup, Injection लेते हैं, अपने आपको स्वास्त रखने के लिए, Healthy रखने के लिए, तो यह सब Chemistry के ही Compounds हैं, तो इसी से Related है, हमारा यह Chapter, धैनिक जीवन में रस Chemistry Everyday in Life, जिसका First Topic है Medicine, और सधी, क्या होता है, समझा जाए, वे रसाइनिक पदार, जो मानो शरीव, या जन्तूओं पर, रोक किच गित्सा, या दर्द निवाराण, या सुष्म जीवों के व्रिधी के लिए, इस्तमाल कियाता है, और सधी या Medicine कहलाता है, इस Medicine में, सबसे प जीवों के व्रिधी को रोक देती है, उसको कहते हम, एंटी सेप्टिक पुत्ती रोधी, डिटॉल, बिथिनॉल, सिटेविलों, मिधायलीन, ब्लू, ये सभी important, एंटी सेप्टिक के रूप में यूज़ के जाते हैं, आपको बता दे, कि 0.2% फिनॉल से, ये एंटी पुत्ती रोधी बनाया जाता है, साबुन में एंटी सेप्टिक के रूप में बिथिनॉल का यूज़ करते हैं, वी संक्रामक, डिसिन्फेक्टेंट, आपको ये जानना चाहिए कि डिसिन्फेक्टेंट और एंटी सेप्टिक, दोनों सुस्मजीवों के विर्धी को ही रोक करने के लिए करते हैं, लेकिन आप इसको अपने बॉड़ी पर इस्तमाल नहीं कर सकते हैं, तो ये डिसिन्फेक्टेंट है, तो वे रसाइनिक पदार जो सुस्मजीवों को विर्धी को पूर्ण रूप से रोकने योग या खदम करने योग होते हैं, प्रती संक्रामक कहला ये जिवित उत्तक के लिए विसेले होते हैं, इसलिए आप डाइरेक्ट डिसिन्फेक्टेंट का यूज नहीं कर सकते हैं, अपने बॉड़ी पर, ये फर्स सौचाले उपकरार एवं कपडों को किटारू रहित करते हैं, वन परसेंट फिनोल से डिसिन्फेक्टेंट का नि रूप में है एनल्जेसिक, वे सभी हो सदिया जो दर्द निवारान में यूज की जाती है, या जोर नासी में भी थोड़ा फ्ला यूज होता है, लेकिन मेंली ये जाना जाता है, दर्द निवारान के रूप में, तो वे हो सदिया जो दर्द से अराम दिराती है, एनल्जे सिक दो प्रकार के होते हैं एक नार्कोटिक्स एक नॉन नार्कोटिक्स जब और सोहन ये दर्द हो काफी तेज दर्द हो जैसे ब्लट कैंसर के पेसेंट या यह सब के लिए आप नार्कोटिक्स मेडिसीन का इस्तवाल करते हैं यह नार्कोटिक्स जो है इलकलोाइड होते हैं इकलोएट से बने होते हैं और यह मुक्ता अफिन के उत्पाद होते हैं जो हिरोईन, मार्फिन, कोडीन होता है उससे यह त्यार कियाता है यह सभी मेडिसीन तो यह नार्कोटिक्स है जो और सहनिय दर्द के लिए और दिन भर के थकान से अगर कोई दर्द आपको है बोडी प आपक का मतलब जोर या जोर रोधी भी होते हैं एस्प्रीन, नोर्जीन, नियोप्रोक्सेल ये सभी जोर नासी बतलब जोर को कम करने वाले भी होते हैं तो यहां नार्कोटिक्स के रूप में एस्प्रीन, नोर्जीन ये सब का इस्तमाल होता है